हेलो फ्रेंड्स, Allmartz में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और Notification BELL को ज़रूर से दबाइएगा, जिससे आपको लेटेस्ट कंपनीज के videos की जानकारी सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स, जैसे कि अभी जानते हैं आप कि अभी IT sectors काफ़ी ज़्यादा डिमांड पे है, क्योंकि पेंडेमिक की वजह से सारे बिजनेसेस ऑनलाइन होते जा रहे हैं, तो इसकी वजह से IT sector को बहुत ही ज़्यादा फायदा हुआ है। तो इस सेक्टर से जुड़े हुए जितने भी प्रोडक्ट्स आते हैं उन सभी को फायदा होने वाला है, उन सभी का इंक्रीमेंट होने वाला है। तो जैसे जैसे इन IT sectors की डिमांड बढ़ेगी, ठीक उसी प्रकार इनसे रिलेटेड प्रोडक्ट्स की डिमांड भी बढ़ने वाली है मार्केट में। और जो कंपनियां IT sector से रिलेटेड प्रोडक्ट्स बनाती है उनकी भी डिमांड भी हाई होने वाली है आने वाले फ्यूचर्स में। तो ऐसे ही एक कंपनी के बारे में हम लोग आज जानने वाले हैं। सबसे पहले इस कंपनी का नाम हो गया आपका Redington India Ltd. इस कंपनी की शुरुआत 1993 में हुई थी और उस समय ये कंपनी सिर्फ एक ब्रांड के साथ एक प्रोडक्ट की कैटेगरी को एक मार्केट में ही लॉन्च किया था। और देखा जाए तो आज ये कंपनी IT sector में इंटरनेशनल ब्रांड बन चुका है। तो कंपनी एक्चुअली काम क्या करती है, तो ये जितने भी IT products हो गए, जो आपका टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट्स हो गए, इन सभी प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को प्रोवाइड करने में ये कंपनी लीडिंग डिस्ट्रीब्यूटर है। ये कंपनी हमें बहुत सारे प्रोडक्ट्स ऑफर करती हैं, जैसे देख सकते हैं पीसीज हो गया आपका, नोटबुक्स हो गया, टैबलेट्स हो गया, प्रिंटिंग सॉल्यूशंस हो गया, सर्वर्स हो गया, स्टोरेज हो गया, सॉफ्टवेयर हो गया, नेटवर्किंग सॉल्यूशंस हो गया, सिक्योरिटी सॉल्यूशंस हो गया, स्मार्टफोन्स हो गया और क्लाउड जैसे सर्विसेज को ये हमें प्रोवाइड करती है। इस कंपनी का जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है बहुत ही ज्यादा फैला हुआ है। ये इंडिया के साथ साथ टर्की हो गया, साउथ एशिया हो गया, मिडिल ईस्ट हो गया और अफ्रीका जैसे कॉन्टिनेंट्स में ये अपने ऑपरेशंस को फैलाते चला जा रहा है। अपने दो सब्सिडियरी कंपनीज के द्वारा ये third party logistic and supply chain solutions को भी प्रोवाइड करता है, जिसमें आपका टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स एंड इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए रिपेयर एंड मेंटेनेंस का सर्विसेज प्रोवाइड करता ही है। और अभी के वक्त में देखा है तो ये न्यू टेक्नोलॉजीज पे काम कर रहा है, जिसमें आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गया, आपका रोबोटिक्स हो गया, बिग डाटा एनालिटिक्स हो गया, इंटरनेट ऑफ थिंग हो गया जिसको आईओटी बोलते हैं, एंड 5G communication के ऊपर ये काम कर रहा है, जिससे इस कंपनी का आने वाला फ्यूचर काफी ब्राइट है। तो चलिए इसके बिजनेसेस एरियाज देख लेते हैं कहाँ कहाँ ये काम करता है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, ये IT sector के जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनका बिगेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर है। इसका जो ब्रांड है वो ग्लोबली प्रेजेंट है और IT hardware and peripheral items को सप्लाई करने में ये लीडिंग सप्लायर है। इस डिस्ट्रीब्यूशन की लिस्ट दिखाया तो कमर्शियल पीसीज आ गया आपका, डेस्कटॉप्स आ गया, लैपटॉप्स हो गया, मैकबुक्स हो गया, डेस्कजेट हो गया, लेजर जेट्स हो गया और भी एसेसरीज इससे रिलेटेड जो जुड़े हुए हैं उन सभी का ये डिस्ट्रीब्यूशन करता है। 1994 में जब इस कंपनी ने शुरुआत की थी तो उस समय इसके पास सिर्फ 3 ही ब्रांच थे और 25 डीलर के साथ ये काम कर रहा था। लेकिन आज के वक्त में देखा जाए तो 81 से भी ज़्यादा ब्रांचेस इसके खुल चुके हैं और 147 वेयर हाउसेज इसके अभी ऑपरेशन में है। तो चलिए जान लेते हैं कौन कौन से इस कंपनी ने अवार्ड जीते हैं अभी तक। फाइनेंशियल ईयर 2016-17 में देख सकते हैं IBM software subscription and support business के लिए इस कंपनी को बेस्ट वैल्यू एडेड डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड दिया गया था।
और उसी साल टॉप वैल्यू एडेड डिस्ट्रीब्यूटर के लिए इस कंपनी को आईबीएम की तरफ से एशिया पैसिफिक 2017 चॉइस अवार्ड दिया गया था। इस कंपनी को ओरेकल की तरफ से भी क्लाउड ट्रांसफॉर्मेशन पार्टनर के लिए अवार्ड दिया गया था और माइक्रोसॉफ्ट वॉल्यूम लाइसेंसिंग बिजनेस की तरफ से इसको best distributor of the year का अवार्ड दिया गया है। और इसके साथ साथ पैलो अल्टो नेटवर्क्स ने भी इसको बेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड दिया है। सोनिक वाल की तरफ से इसको बिजनेस एक्सीलेंस का अवार्ड दिया गया है अपने डिस्ट्रीब्यूशन के क्षेत्र में। और स्नाइडर इलेक्ट्रिक ने भी इसको टॉप डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड दिया था इंडिया के लिए। अरूबा की तरफ से भी इसको टॉप डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड मिल चुका है। लेनोवो की तरफ से देख सकते हैं best premium and mainstream performance के लिए इसको अवार्ड दिया गया था। और इसने डाटा सेंटर ग्रुप की कैटेगरी में भी इसको बेस्ट आईटी पार्टनर के तौर पे अवार्ड दिया गया था। क्वेस्ट की तरफ से भी इसको बेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड मिल चुका है। एचपी इंडिगो की तरफ से देख सकते हैं ये विनर है सप्लाईज एक्सीलेंस में। और इस कंपनी को ऑटो डेस्क की तरफ से फाइनेंशियल ईयर 17 में बेस्ट पार्टनर इन मार्केटिंग के तौर पर अवार्ड दे दिया गया है। फाइनेंशियल ईयर 2017-18 में देखते हैं इसने क्या क्या अवार्ड जीते हैं। डेल ईएमसी के द्वारा इसको बेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड दिया गया है। एचपी कंपनी के द्वारा बहुत सारे अवार्ड इस कंपनी ने जीते हैं। देख सकते हैं best MOQ distributor of the year का अवार्ड दिया गया है इसको। बेस्ट कमर्शियल प्रिंट डिस्ट्रीब्यूटर का भी अवार्ड जीत चुका है ये। बेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर के बाद बहुत ही बार जीता हुआ है ये कंपनी। अपने डिजिटल स्ट्रेटेजी को रिप्रेजेंटेशन करने में यह विनर घोषित किया गया एचपी इंटरप्राइज के द्वारा। इसके साथ साथ बेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड तो इसको मिलता ही मिलता है। एचपी इंडिगो ने इसको number one world wide channel press software upgrade का अवार्ड दिया है। सर्विस एक्सीलेंस के लिए भी इसको अवार्ड दिया गया है एचपी इंडिगो के द्वारा। और स्पेशल रिकॉग्निशन के लिए भी इसको अवार्ड दिया गया है। लाइफ साइज की तरफ से भी इसको एपीएसी डिस्ट्रीब्यूशन ग्रोथ अवार्ड दे दिया गया है। मैकैफी ने भी इसको बेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड दिया है। ओरेकल जैसे बड़ी कंपनी भी इसको क्लाउड इनोवेशन के लिए अवार्ड दे चुकी है। और पैलो एल्टो नेटवर्क ने भी इसको बेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड दिया है। तो चलिए देख लेते हैं फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में इसने क्या क्या अवार्ड जीते हैं। जैसे कि देख सकते हैं एचपी ने ही इसको काफी ज्यादा अवार्ड दिया है। यहाँ पे भी देख सकते हैं प्रिंटिंग सिस्टम के लिए इसको नेशनल डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड दिया गया है। और इसके साथ साथ प्रीमियम नोटबुक हो गया है और कंज्यूमर पीसीज हो गए, इसके लिए भी इसको बेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड मिल चुका है 2019 में। एक्सीलेंस इन डिजिटल मार्केटिंग के लिए इसको 2019 में डेल टेक्नोलॉजीज ने भी अवार्ड दिया था। और इसके साथ साथ डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ द ईयर का भी अवार्ड जीत चुका है डेल टेक्नोलॉजीज के द्वारा। ईएसआरआई ने इसको मोस्ट वैल्यूएबल पार्टनर का अवार्ड दिया है। लेनोवो ने अपने थिन एंड लाइट लैपटॉप्स के सेगमेंट में इस कंपनी को हाईएस्ट ग्रोथ डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड दिया गया है। पीटीसी की तरफ से मार्केटिंग एक्सीलेंस का अवार्ड भी जीत चुका है ये। और सोफोस की तरफ से बेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड भी जीत चुका है। तो ओवरऑल देखा जाए तो बहुत सारी कंपनियां इसको बेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर का अवार्ड दे चुकी है, जो कि बहुत ही बेहतरीन बात है इस कंपनी के लिए। इस कंपनी के कुछ माइलस्टोन्स पे भी नजर डालते हैं हम लोग। जैसा कि 1995 में इसने अपने ऑपरेशन को बिगेन किया था ईस्टर्न इंडिया में, जहां पे ये कॉम्पैक एंड फिलिप्स प्रोडक्ट को डिस्ट्रीब्यूट किया करता था। 1996 में इंटेल प्रोडक्ट्स का डिस्ट्रीब्यूशन भी स्टार्ट कर दिया था इस कंपनी ने। और 1997 में माइक्रोसॉफ्ट के साथ इसने एग्रीमेंट टाई किया, जिससे ये सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स को भी डिस्ट्रीब्यूट कर सके। 1998 में आईबीएम और कैनन के साथ इसने टाई अप किया, जिससे उस कंपनी के प्रोडक्ट्स ये डिस्ट्रीब्यूट कर सके। 1999 में इस कंपनी ने अपने एक सब्सिडियरी कंपनी एस्टेब्लिश किया, जिसका नाम रेडिंगटन गल्फ एफजेडई रखा गया, जो कि Middle East and African markets को कैप्चर करने के लिए किया गया था। 2002 में इसने अपने कॉल सेंटर के ऑपरेशन को स्टार्ट कर दिया था, जो कि कॉम्पैक के प्रोडक्ट्स की सर्विसेज को प्रोवाइड करता था। 2003 में इसने मोटोरोला मोबाइल फोन्स के डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट कर दिया था और 2004 आते आते इसने रेडिंगटन गल्फ एफजीडी को पूरी तरह से एक्वायर कर लिया। 2005 आते आते इसने रेडिंगटन डिस्ट्रीब्यूशन प्राइवेट लिमिटेड और कैंडेंस वर्थ इंडिया लिमिटेड दोनों को इसने एक्वायर कर लिया था और उसी साल इसने नॉन आईटी प्रोडक्ट्स को भी डिस्ट्रीब्यूशन करना शुरू कर दिया था। 2007 में इसने एप्पल प्रोडक्ट्स का डिस्ट्रीब्यूशन करना स्टार्ट कर दिया था। 2007 में ही देख सकते हैं चेन्नई में इसने हाई लेवल का रिपेयर सेंटर स्टेब्लिश किया था। 2008 तक आते आते ये टॉप ग्लोबल टेक कंपनीज के लिस्ट में फिफ्टी फिफ्थ रैंक पे आ गया था और अपने शेयर होल्डर्स को रिटर्न देने में ये थर्ड रैंक पे है। 2008 आते आते ये ब्लैकबेरी जैसे प्रोडक्ट्स का डिस्ट्रीब्यूशन करना शुरू कर दिया था। 2009 आते आते चेन्नई में जो इसका डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर था वो पूरी तरह से ऑटोमेटेड हो गया। 2011 में स्टैंडर्ड चार्टर्ड प्राइवेट इक्विटी ने इस कंपनी के 11.99% स्टेक एक्वायर कर लिए। 2011 में ही देख सकते हैं ईएमसी के द्वारा इसने स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप स्टैब्लिश किया जिससे ये उनके प्रोडक्ट्स को डिस्ट्रीब्यूट कर सके। 2013 में इस कंपनी ने टर्की की एडियो आईटी कंसल्टिंग सर्विसेज की 51% स्टेक इसने एक्वायर कर लिया। 2015 में इसने लिंक प्लस के ऊपर इन्वेस्ट किया है जो कि लीडिंग ओरेकल डिस्ट्रीब्यूटर है टर्की में। और उसी साल देख सकते हैं 2015 में ही इस कंपनी ने रेड क्लाउड पोर्टल को लॉन्च किया था। 2018 आते आते इस कंपनी ने अपने 25 साल पूरे किए हैं। तो चलिए जानते हैं इस कंपनी का मार्केट कैप क्या है। जैसा कि देख सकते हैं 11,925.41 करोड़ का इसका मार्केट कैप चल रहा है अभी। वीडियो में अभी तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स। आगे बढ़ने से पहले प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल. आपके एक लाइक और सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करती है कि मैं और भी अच्छे अच्छे स्टॉक्स आपके लिए ढूंढ कर ला सकूं। तो चलिए इसका प्रीवियस डाटास भी देख लेते हैं हम लोग। जैसे कि मार्च 2017 में देख सकते हैं नेट प्रॉफिट इसने 208.35 करोड़ का जनरेट किया है। 2018 में 183.92 करोड़ हो गया है और 2019 आते आते 152.14 करोड़ हो गया था। देख सकते हैं डिक्रीमेंट हो रहा है, लेकिन यहाँ से मार्च 2020 से देख सकते हैं यहाँ पे इंक्रीमेंट होना शुरू हो गया था। 489.60 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है मार्च 2020 में, बहुत ही भयंकर देख सकते हैं इंक्रीमेंट हुआ है। और मार्च 2021 में 263.33 करोड़ का ही नेट प्रॉफिट जनरेट कर पाया अभी तक। अगर इसका फाइव ईयर का सीएजीआर रिटर्न देखा जाए तो 23.4% का दिया है इसने। पिछले तीन सालों से इस कंपनी ने गुड रेवेन्यू ग्रोथ 15.24% का दिया है और इसके साथ 1171.31 करोड़ दे के अपने कर्ज को कम भी किया है। इस कंपनी ने पिछले तीन सालों से आरओसीई को 20.98% पे मेंटेन करते आ रहा है। तो चलिए इसका पैरामीटर्स देख लेते हैं हम लोग। नंबर ऑफ शेयर्स यहाँ पे 78.12 करोड़ का है। पी रेशियो हो गया आपका 35.94 पे और पीबी रेशियो हो गया आपका 5.32 पे। फेस वैल्यू रुपीज टू पे है। डिविडेंड यील्ड यहाँ पे 3.8% का दे रहा है। बुक वैल्यू यहाँ पे 28.70 रुपीज का है। कैश इसके पास अवेलेबल है 303.66 करोड़ का। और डेप्ट देख सकते हैं बहुत ही कम है, ज़्यादा डेप्ट नहीं है, 0.99 करोड़ का ही डेप्ट है इसके ऊपर अभी चढ़ा हुआ है। अर्निंग पर शेयर यहाँ पे 4.25 रुपीज पे है। सेल्स ग्रोथ अभी 21.94% पे और प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे देख सकते हैं अभी थोड़ा निगेटिव में चल रहा है, minus forty six point two two percent पे। आरओई इसका 13.61% पे और आर ओ सी इसका 20.38% पे। सो फ्रेंड्स, ये तो इसका फंडामेंटल Analysis हो गया आपका। अब चलिए इसका Share Market का परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि देख सकते हैं अभी इसका प्राइस 152.65 रुपीज़ पे चल रहा है, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि हाल ही में इस कंपनी ने वन इस टू वन के रेशियो में बोनस शेयर डिक्लेयर किया है, तो उसी के अकॉर्डिंग ये प्राइस इसका हाफ हो गया है। इससे पहले इसका प्राइस थ्री फिफ्टी रुपीज़ के अबव में ही चल रहा था, लेकिन बोनस शेयर इशू होने के बाद देख सकते हैं इसका प्राइस काफी ज्यादा नीचे हो गया है, क्योंकि नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स ज्यादा बढ़ गए, इसलिए उसी के अकॉर्डिंग इसका प्राइस भी करेक्ट हो गया है। अगर डे के रेंज की बात की जाए तो वन फोर्टी नाइन रुपीज़ से लेके वन फिफ्टी सेवन रुपीज़ के बीच में मूव कर रहा था। इसके फिफ्टी टू वीक हाई एंड लो का देखा जाए तो फिफ्टी थ्री रुपीज़ का इसने लो बनाया है और वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ का इसने हाई बनाया है। अगर इसके वॉल्यूम की बात किया जाए तो टेन लाख सेवेंटी एट थाउजेंड के अप्रॉक्स में वॉल्यूम अवेलेबल है अभी। तो चलिए इसके फाइनेंसेस पे भी नजर डालते हैं हम लोग। जून 2020 में इसने 10,697 करोड़ का सेल्स जनरेट किया है और 98 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया था उसने। सितंबर 2020 में 13,763 करोड़ का सेल्स जनरेट किया है और 182 करोड़ का इसने नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। दिसंबर 2020 में इसने 16,980 का सेल्स जनरेट किया था और नेट प्रॉफिट भी देख सकते हैं अच्छा खासा बढ़ा है, 201 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। मार्च 2021 आते आते देख सकते हैं 15,503 का सेल्स जनरेट किया है और नेट प्रॉफिट भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, 303 करोड़ का इसने नेट प्रॉफिट जनरेट किया था। और जून 2021 में देख सकते हैं 13,454 करोड़ का सेल्स जनरेट कर पाया है और नेट प्रॉफिट थोड़ा सा गिरावट हुआ है, 239 करोड़ का ही नेट प्रॉफिट जनरेट किया था। तो चलिए इसके चार्ट के Analysis भी कर लेते हैं हम लोग। वन ईयर के चार्ट से देख सकते हैं आप यहाँ 28 अगस्त 2020 को 58 रुपीज पे था और यहाँ से जो इसने बढ़ना शुरू किया है ये रुकने का नाम नहीं लिया, ये लगातार बढ़ते ही गया है और इसका प्राइस लगातार बढ़ते बढ़ते ये वन फिफ्टी रुपीज के अप्रॉक्स में मूव कर रहा है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि ये प्राइसेस बोनस शेयर्स देने के बाद हुए हैं। तो चलिए इसका ओवरऑल परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं। जैसा कि देख सकते हैं फरवरी 21, 2007 को इसका प्राइस 16 रुपीस के अप्रॉक्स में हुआ करता था और वहां से इसके प्राइस में देख सकते हैं इंक्रीमेंट बढ़ना शुरू हुआ था, 38 रुपीस तक पहुंच चुका था, लेकिन फिर से फॉल डाउन हुआ है। ये फॉल डाउन होकर 10 रुपीस के अंडर मूव कर रहा था काफी समय तक, लेकिन उसके बाद से फिर से इसमें अच्छा खासा इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है और इसका प्राइस लगातार बढ़ते चला गया है। ये जो देख सकते हैं लॉकडाउन के समय ही इसका प्राइस काफी नीचे गिरा था, लेकिन अभी देख सकते हैं वन फिफ्टी के अप्रॉक्स में मूव कर रहा है। तो ओवरऑल देखा जाए तो अभी ऑल टाइम हाई पे चल रहा है इसका प्राइस, क्योंकि अभी IT sector की डिमांड बहुत ही ज्यादा है, इसलिए इसका प्राइस अभी हाई दिख रहा है आपको और आने वाले समय में हो सकता है ये अपना इंक्रीमेंट बरकरार रखे। तो चलिए इसका इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट भी देख लेते हैं। जैसे कि इंटरेस्टिंग वैल्यू यहाँ पे बताया जा रहा है, current price is less than the intrinsic value है, तो अभी भी मौका है फ्रेंड्स आपके पास। रिटर्न वर्सेस एफडी से अच्छा रिटर्न जनरेट किया इसने, डिविडेंड रिटर्न भी ठीक ठाक दे देता है, entry point good to consider कर सकते हैं अभी। लेकिन एक चिंताजनक बात है इस स्टॉक को लेके, क्योंकि अभी ये रेड फ्लैग जोन में आ गया है, लेकिन मेरा मानना है कि बहुत जल्दी ये रेड फ्लैग जोन से ऊपर होने वाला है। अगर इसका मैक्सिमम रिटर्न दिखाया तो 850.43% का दिया है इसने और इसने वन ईयर में रिटर्न 163.19% का दिया है। अभी इस स्टॉक का रैंक 285 पे है और स्टॉक की वॉलेटिलिटी बहुत ही ज़्यादा हाई है, 3.49 के मल्टीपल में चल रही है। चलिए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे एक चौंकाने वाली बात देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे टोटल प्रमोटर्स होल्डिंग कुछ भी नहीं है, जीरो परसेंट है सिर्फ। म्यूचुअल फंड होल्डिंग देख सकते हैं इलेवन पॉइंट जीरो फाइव परसेंट पे है। अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग हो गया आपका फोर पॉइंट फाइव सिक्स पे है और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग बहुत ही ज़्यादा हाई है, देख सकते हैं थर्टी एट पॉइंट फोर टू परसेंट पे है।
उसके बाद आपका रिटेल एंड अदर पार्टीज आता है जो कि 45.97 परसेंट पे, जिसमें से आपका रिटेल इन्वेस्टर्स हो गया 5.17 परसेंट पे और अदर पार्टीज हो गया आपका 40.79 परसेंट पे। तो देखा जाए तो दो ही मेन प्लेयर है यहाँ पे, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग हो गया और रिटेल एंड अदर पार्टीज आ गया इसमें। अगर ओवरऑल इस स्टॉक की बात की जाए तो इस स्टॉक में बहुत ही ज़्यादा पोटेंशियल है, ये आगे जरूर बढ़ेगा। कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने से पहले खुद भी रिसर्च कीजिएगा या तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, जाने से पहले लाइक शेयर एंड कमेंट के साथ फॉलो जरूर करें चैनल को।